आज हम स्वाध्याय तेरह, प्रायिकता, संभावना और इंग्लिश में इसको प्रोबेबिलिटी कहते हैं। आपको ग्यारहवीं में भी मैंने आपको पढ़ाया था। क्या था ग्यारहवीं में, ये भी आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि घटनाओं के बारे में बताया था, दो सिक्कों को उछालने के प्रयोग के बारे में बताया था, तीन, एक सिक्के को तीन बार उछालने के प्रयोग के बारे में बताया था, दो पासों को उछालने के बारे में बताया था, एक पासे पर कितने अंक होते हैं ये भी आपको बताया था कि एक दो तीन चार पाँच छः, और सिक्के पर कितने होते हैं, हेड एंड टेल। निश्चित घटना के बारे में बताया था, असंभव घटना के बारे में बताया था, निवारक और निषेध घटना के बारे में बताया था। हम उनसे थोड़ा आगे बढ़ते हैं, उसके बारे में थोड़ी और मैं आपको फार्मूले के बारे में डिस्कस कर दूं कि P A greater than equal to zero, मतलब किसी भी घटना की जो संभावना होती है वो हमेशा ज़ीरो से बड़ी होती है। P of A union B is equal to P A plus P B minus P A intersection B, ये सूत्र था। P A dash is equal to one minus P A होता है। पी यू निश्चित घटना की संभावना हमेशा एक होती है और असंभव घटना की संभावना हमेशा ज़ीरो होती है। P phi is equal to zero. सह प्रतिबंध प्रायिकता मतलब प्रतिबंध के साथ, मतलब शर्त के साथ, तो P A by B is equal to P A intersection B upon P B. Six, P of A union B by F बराबर P A by F plus P B by F minus P A intersection B by F. और सातवां है P A dash by B बराबर one minus P A by B. प्रायिकता के लिए गुणा का नियम P of A intersection F is equal to P E into P E by F या P F into P E by F, दोनों सेम चीजें हैं। P is not equal to zero और पी एफ हमेशा नॉट इक्वल टू जीरो होना चाहिए। नवा देखिए, जैसे स्वतंत्र घटनाएं हैं, किसी भी एक घटना के घटित होने की सूचना दूसरी घटना की प्रायिकता पर कोई प्रभाव नहीं डालती हो, इस प्रकार की घटनाओं को हम स्वतंत्र घटना कहते हैं। द्विपद बंटन का प्रायिकता फलन P X is equal to N C X, P की पावर एक्स, क्यू की power N minus X, X is equal to zero one two से लेके कहाँ तक होता है, एन तक। इसमें एन जो है वो नंबर ऑफ इवेंट्स होते हैं, मतलब कितने बार हम करते हैं। पी को हम सफलता बोलते हैं और क्यू को हमेशा निष्फलता बोलते हैं।
स्वाध्याय तेरह दशमलव एक देखिए, P of A by B हमको ज्ञात करना है, जबकि हमारे पास जो है वो दिया हुआ है कि पी बी बराबर ज़ीरो पॉइंट टू और पी ए इंटरसेक्शन बी बराबर ज़ीरो पॉइंट थ्री टू। मैंने पी ए बाई बी की पर लगाया, सूत्र मैंने आपको अभी बताया था, P A intersection B upon P B. P intersection B कितना दिया, zero point three two, zero point five की पी बी की वैल्यू कितनी है, ज़ीरो पॉइंट फाइव, तो zero point three two upon zero point five is equal to thirty two upon fifty is equal to sixteen upon twenty five. एकदम सिंपल क्वेश्चन। पी अब क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए, बिल्कुल सेम टू सेम क्वेश्चन है। P A is equal to six by कितना दिया हुआ है, eleven, P F P B is equal to कितना दिया हुआ है, five upon eleven, P A union B is equal to seven upon eleven, P of A intersection B ज्ञात करना है हमको, और हमको क्या ज्ञात करना है, पी ए बाई बी ज्ञात करना है और पी बी बाई ए ज्ञात करना है। आइए पी ए इंटरसेक्शन बी ज्ञात करते हैं। मैंने पी ए यूनियन बी को आपको सूत्र बताया था, उसको उलट दीजिए। तो पी ए इंटरसेक्शन बी बराबर P A plus P B minus P A union B, P A दिया हुआ है, पी बी दिया हुआ है और ए यूनियन बी दिया, दोनों दिए हैं तीनों, six upon eleven plus five upon eleven minus seven upon eleven is equal to four upon. अब दूसरा पी ए बाई बी, अभी मैंने आपको बताया P A by is equal to क्या होता है, पी ए इंटरसेक्शन बी बटे पी बी, क्या मिला, four upon eleven, five upon eleven, कितना हुआ, फोर अपान फाइव। तीसरा P B by A, P B intersection A बटे कितना होता है पी ए, क्या हुआ, बी इंटरसेक्शन ए कितना दिया, four upon eleven, six upon eleven is equal to two upon three. अब जो है हम उसी प्रकार से जो है वो क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पर एट देखिए, सभ्यों की संख्या क्या दिया है प्रश्न नंबर एट, पहले पढ़िए आप आराम से। एक पासे को तीन बार उछाला जाता है, तीसरी उछाल पर संख्या चार प्रकट हो, ए यह ई घटना है। पहली दो उछालों पर क्रमशः छह तथा पांच प्रकट हो, वह एफ घटना है। ठीक है, हमको क्या ज्ञात करना है इन सवालों में, पी ई बाई एफ ज्ञात करना, मतलब शर्त के साथ ज्ञात करना था। हमने सबसे पहले भाई हमारे पास कितने पासे हैं, छः, कितने पासे हैं, तीन, तो सभ्यों की संख्या कितनी हो गई, छः गुणित छः गुणित छः बराबर छः की घात तीन। अब मैंने एफ लिया, एफ इज इक्वल टू, पहले तो ई लिया, ई क्या है, सिक्स फाइव फोर। उसने क्या बोला है कि पासे को उछालने पर कोई एक, क्या बोला उसने, देखिए आप यहाँ पर छठवें क्वेश्चन में, आठवें क्वेश्चन में कि पहली दो उछालों पर क्रमशः छः और पाँच प्रकट हो, तो क्या हो गया, सिक्स फाइव और फोर। ठीक है, अब एफ क्या बोला उसने कि तीसरी उछाल पर संख्या चार प्रकट होना चाहिए, मतलब पहली दूसरी उछाल, तो क्या लिया six five one, six five two, six five three, six five four, बराबर नहीं बराबर, पहली दो उछालों को ले लिया अपन ने, और six five, six five five, six five six, okay. अब मैंने ई इंटरसेक्शन एफ निकाला, कितना हुआ, ई और एफ में इंटरसेक्शन का मतलब समझते ना, प्रतिच्छेदन, दोनों घटनाओं में जो समान हो, तो क्या है सिक्स फाइव और फोर। पी ई निकाला, पी ई बराबर आपको मालूम है किसी भी घटना की संभावना, मैंने आपको इलेवन में बताया था, आर बाई एन, तो आर मतलब कितना है एक, क्यों यहाँ में एक ही अवयव है ना सिक्स फाइव फोर, और एन कितने हैं छः की घात तीन, पी एफ बराबर कितना है, एफ में कितने अवयव हैं छः, तो छः बटे सिक्स की पावर थ्री, और पी ई इंटरसेक्शन एफ बराबर कितना है वन अपान सिक्स की पावर थ्री, तो पी ई बाई एफ बराबर क्या हो गया, P E intersection F upon P F, one upon six की पावर थ्री, सिक्स अपान सिक्स की पावर थ्री, आंसर कितना आया one upon six. Question number twelve देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। उसने बोला है, पहले क्वेश्चन पढ़ लीजिए, पहले आप अच्छी तरीके से क्वेश्चन पढ़िए। मान लें कि जन्म लेने वाले बच्चे का लड़का या लड़की होना सम संभाव है। यदि किसी परिवार में दो बच्चे हैं तो दोनों बच्चों के लड़की होने की सप्रतिबंध प्रायिकता क्या है। यदि यह दिया गया है कि सबसे छोटा बच्चा लड़की हो और न्यूनतम एक बच्चा लड़की हो। संभावना चैप्टर जो है वो आपको इसमें बुक की बहुत ज़रूरत पड़ेगी, आप हमेशा बुक अपने पास रखिए। और twelve point thirteen point one देखिए, थर्टीन पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या दिया उसने, हमारे पास लड़का और लड़की, तो एस इज इक्वल टू पूरी क्या हो गई, एक B B, B G, G B और जी जी, या तो दोनों लड़के होंगे, एक लड़का एक लड़की, या पहला लड़का दूसरी लड़की, या दोनों लड़कियां। बी का मतलब बॉय, जी का मतलब गर्ल। एक घटना ले ली मैंने, सबसे छोटा बच्चा लड़की हो, और बी घटना मैंने ले ली कम से कम एक लड़की हो, और सी क्या ले ली मैंने, दोनों लड़की हो। तो ए बराबर क्या हो गया, B G F G B, B G और जी जी हो गया, क्यों, सबसे छोटा बच्चा लड़की हो, तो सबसे छोटा बच्चा बी जी और जी जी हो गया। चलो बी क्या लिया, कम से कम एक लड़की हो, तो बी जी, जी बी और जी जी। कम से कम का मतलब ज़्यादा से ज़्यादा। यदि मैं बोलूँ आपसे कि मैं कम से कम एक रोटी खाऊंगा, इसका मतलब एक तो खाऊंगा ही, लेकिन उसके बाद भी दो तीन चार से लेके जितनी आपके पास मुझे मिलेंगी उतनी मैं खा लूँगा। उसी प्रकार से यहाँ पर लड़कियाँ ही दो हैं तो आप दो से ज़्यादा ले नहीं सकते, इसलिए बी जी, जी बी और जी जी हो गया। सी बराबर कितना हुआ, जी जी, क्यों, दोनों लड़कियाँ तो जी जी हुई। अब सी जो है आप देख रहे हैं, सी में एक ही अवयव है, ए में दो अवयव हैं, और दोनों सी के दोनों अवयव दोनों में हैं, इसका मतलब सी उपसमुच्चय है ए का और सी उपसमुच्चय है बी का।
तो मैंने पी सी बाई ए निकाला तो पी ए इंटरसेक्शन बी बटे पी ए बराबर P, P A intersection C किसके बराबर हो गया, पी सी, क्योंकि सी उपसमुच्चय है ए का, पी सी और पी ए का मान लिख दिया, आंसर आ गया एक बटे दो। उसी प्रकार से मैंने पी सी बाई बी लिया, पी सी बाई बी का मतलब P B intersection C upon P B, क्या मिला, बी उपसमुच्चय है सी, सी उपसमुच्चय है बी का, इसका मतलब P C upon P B is equal to one upon four upon three upon four, answer कितना है वन अपान थ्री। उसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। यह दिया गया है कि दो पासों को फेंकने पर प्राप्त संख्याएँ भिन्न भिन्न हैं, दोनों संख्याओं का योग चार होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो मैंने क्या लिखा, हमने सबसे पहले दो पासे फेंक दिए, तो एस बराबर one two three four five six cross one two three four five six, S six cross six बराबर कितना हुआ छत्तीस। अब मैंने ए ली, दो पासों को फेंकने पर प्राप्त संख्याएँ भिन्न हैं, और बी घटना क्या लेनी मैंने, दो पासों पर की संख्याओं का योग कितना होना चाहिए चार। तो ए में कितने अवयव आ गए, दो पासों को फेंकने पर प्राप्त संख्याएँ भिन्न भिन्न, ये तो बहुत सारी छत्तीस संख्याएँ आएँगी, तो कहाँ ढूँढने जाएँगे। इसका मतलब है कि हम इसको उल्टा लिख देते हैं, नहीं पी ए डैश बराबर वन माइनस पी ए, मतलब क्या लिख दिया मैंने, एस माइनस जो समान है उनको घटा दिया, तो कितना हुआ one one two two three three four four five five और सिक्स सिक्स। बी क्या ले लिया मैंने, बी कौन सी घटना है कि दो पासों पर की संख्या का योग चार हो, तो एक से चालू किया ना, तो एक वन थ्री टू टू और थ्री वन, ओके। अब ए इंटरसेक्शन बी लिया तो ए इंटरसेक्शन बी बराबर कितना आया वन थ्री और थ्री वन। अब मैंने P B A B by A निकाला, उसने वही तो पूछा ना अपने से, तो पी बी बाई ए बराबर पी ए इंटरसेक्शन बी बटे पी ए बराबर two upon thirty six, thirty upon thirty six. क्यों टू अपान थर्टी सिक्स क्यों है, क्योंकि ए इंटरसेक्शन बी में दो घटनाएँ हैं और टोटल कितने हैं थर्टी सिक्स हैं। मैंने अभी आपको फार्मूला बताया था P A is equal to R by N. उसी प्रकार से ए में घटना कितनी हुई थर्टी, क्योंकि होती थर्टी सिक्स है लेकिन सिक्स को माइनस करना पड़ेगा, तो thirty upon thirty six is equal to, इसका आंसर कितना आया वन अपान फिफ्टी। अब आइए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, क्या देखिए, क्या देखिए पी ए बराबर one by two, P B बराबर जीरो, तब P B A by A ज्ञात करना है, तो कोई बात नहीं, पी ए बाई बी बराबर पी ए इंटरसेक्शन बी बटे पी बी। क्या हुआ, पी ए इंटरसेक्शन बी की वैल्यू तो दी नहीं है, लेकिन पी बी की वैल्यू बटे दी हुई बटे में जीरो, और आपको मालूम है कि जब भी कभी जीरो होता है तो बटे में, तो वो संख्या जो होती है वो अपरिभाषित संख्या होती है, तो ये क्या हो गया आपका अपरिभाषित हो गया।
अब निकालिए question number thirteen point two. Thirteen point two देखिए आप, क्वेश्चन नंबर इसका फर्स्ट देखिए, P A is equal to क्या क्या दिया है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में, पी ए दिया है three by five, P B दिया है वन बाई फाइव, और ए और बी कैसी घटना है, स्वतंत्र घटनाएं हैं, तो हमको क्या ज्ञात करना है, पी ए इंटरसेक्शन बी ज्ञात करना है। मैंने आपको स्वतंत्र घटना के बारे में बताया था, सब परिभाषा भी, तो पी ए इंटरसेक्शन बी बराबर क्या होता है, यदि ए और बी स्वतंत्र घटनाएं हों, P A into P B, तो पी ए कितना है three by five, P B कितना है वन बाई फाइव, दोनों का मल्टीप्लिकेशन किया, कितना आ गया three upon twenty five. Question number six देखिए, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मान लें कि ई और एफ दो घटनाएं हैं, इस प्रकार है कि पी ई बराबर three by five, P F बराबर थ्री बाई टेन और पी ई इंटरसेक्शन बराबर वन बाई फाइव। बताना है कि क्या ये स्वतंत्र घटनाएं हैं या नहीं। मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही आपको बताया कि स्वतंत्र घटनाएं का मतलब क्या होता है कि P E intersection F P E into P F के बराबर होना चाहिए। तो पी इंटरसेक्शन एफ तो ऑलरेडी दिया हुआ है, मैंने P E into P F का मल्टीप्लिकेशन कर दिया। क्या है P three by five, P F कितना है थ्री बाई टेन, कितना हुआ नाइन अपान फिफ्टीन। क्या है दोनों बराबर हैं? नहीं है, इसलिए स्वतंत्र घटनाएं नहीं है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, पी ए बराबर one by four, P B is equal to one by two, P intersection B one, same to same P. अब उसने क्या ज्ञात करा, क्या ए डैश और बी डैश घटनाएं हैं? कोई बात नहीं, मैंने P A dash intersection B dash निकाला, क्या हुआ P A dash into P B dash हो गया। पी ए डैश क्या होता है one minus P A, P B dash क्या होता है वन माइनस पी बी, क्या हुआ one minus one by four, one minus one by two, कितना आया three by four into one by two is equal to three by eight. कितना हुआ थ्री बाई एट। इस और क्या ये दोनों बराबर हैं, पी ए बराबर दिया है ना थ्री बाई एट, और वहाँ पर भी कितना है, यहाँ पर P A A dash intersection अपने को जो बी डैश है वो मैंने यहाँ पर क्या कर दिया, निकाल दिया। कितना निकाल दिया भाई three by eight. Question number दस, पी ए बराबर कितना दिया one by two, P B बराबर कितना दिया seven by twelve, P A dash union B dash बराबर वन बाई फोर दिया हुआ है, और हमको बताना है कि क्या ए और बी दो घटनाएं स्वतंत्र हैं। कोई बात नहीं, पी ए इंटर पहले तो पी इंटरसेक्शन बी ज्ञात करना पड़ेगा, और पी इंटरसेक्शन बी के कहीं ठिकाने नहीं पड़ रहे, तो मैंने तुरंत सूत्र लगाया, कौन सा डी मॉर्गन का ला। पहले तो पी इंटरसेक्शन बी बराबर मालूम है ना आपको, one minus P A intersection B का होल डैश होता है, ये तो सूत्र। और डी मॉर्गन का नियम क्या क्या होता है, उल्टा पुल्टा, A dash inter A intersection B का होल डैश हो तो क्या हो जाता है ए डैश, यूनियन का निशान किसमें चल जाता है इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन किसमें हो जाता है यूनियन में, तो one minus P A dash union B dash क्या हुआ one minus one by four बराबर कितना हुआ three by four. P A into P B ज्ञात किया, कितना है one by two into seven by twelve is equal to seven upon twenty four. क्या बराबर है? नहीं है, इसलिए ए और बी कैसी घटनाएं हैं, स्वतंत्र घटनाएं नहीं हैं।
प्रश्न नंबर फिफ्टीन देखिए क्या दिया है, बावन पत्तों के ताश में से, बावन पत्ते आपको मालूम है एक ताश के पैकेट में कितने पत्ते होते हैं, बावन, तेरह लाल पान के, तेरह ईंट के, तेरह हुकुम के और तेरह चिड़ी के। अब यहाँ पर उसने बोला है कि काले रंग के कितने पत्ते हुए, छब्बीस, और आपको मालूम है उन छब्बीस पत्तों में से भी तेरह पत्ते किसके होते हैं, हुकुम के, और तेरह पत्ते होते हैं चिड़ी के। तो हमको ये सब क्लियर होना चाहिए। उसने पूछा है, पहले उसने जो घटना दी है ई निकाला गया पत्ता किसका हो, हुकुम का, और एफ निकाला गया पत्ता किसका हो, इक्का। कोई बात नहीं, पी ई निकाला, कितने कितने पत्ते होते हैं हुकुम के, तेरह, और निकालना कितना है, एक, तो थर्टीन सी वन बटे आर बाई एन की परिभाषा तो मालूम ही है, टोटल कितने हैं, बावन बटे बावन सी वन बराबर तेरह बटे बावन, एक बटे चार। उसी प्रकार से मैंने पी एफ निकाला, क्या हो, निकाला गया पत्ता इक्का हो, इक्के कितने होते हैं, चार, तो four C one upon fifteen C two, fifteen C one, fifty two C one बराबर four upon fifty two, one upon thirteen. P E intersection F निकाला, ई इंटरसेक्शन एफ का मतलब समझ रहे हो ना, इंटरसेक्शन एफ का मतलब कि भाई वो क्या हो, बादशाह हो, मतलब पत्ता इक्का हो, लेकिन किसका हो, हुकुम का हो। हुकुम में तो एक ही इक्का होता है, तो one C one upon fifty two C one is equal to one upon fifty two. क्या मुझे ये बताना है क्या स्वतंत्र घटना है? कोई बात नहीं, P inter, P E intersection F तो ऑलरेडी मिल ही चुका है, P E into P F निकाला, कितना आया, एक बटे चार इंटू एक बटे तेरह, एक बटे बावन, ये किसके बराबर आ गया, पी ई इंटरसेक्शन एफ के। इसका मतलब है कि ई और एफ हमारे पास कैसी घटनाएँ हैं बताइए, स्वतंत्र घटनाएँ हैं। अब हम उसी प्रकार से जो है वो हम क्या निकालें, यहाँ पर जो दिया हुआ है हमारे पास सेकंड, सेकंड में क्या दिया है बोलिए, सेकंड में दिया हुआ है कि ई निकाला गया पत्ता काले रंग का हो और निकाला गया पत्ता बादशाह हो। ठीक है भाई, पी बराबर वही twenty six C one upon fifty two C, twenty six upon fifty two, P F बराबर फोर सी वन, क्यों भाई, क्योंकि बादशाह भी तो चार होते हैं ना, फोर सी वन अपान कितना हुआ, फोर अपान फिफ्टी टू बराबर वन अपान थर्टीन। और फिर उसने बोला है कि बादशाह होना चाहिए और काले रंग का होना चाहिए, उसने स्पष्ट नहीं किया अपने को कि चिड़ी का होना चाहिए या हुकुम का होना चाहिए। इसका मतलब है काले रंग के तो दो होते हैं बादशाह, तो two C one upon fifty two C one, ये किसका मान हो गया, पी ई इंटरसेक्शन एफ बराबर दो बटे बावन, एक बटे छब्बीस। अब वही मैंने पी इंटू पी एफ निकाला, क्या आया, one upon two into one upon thirteen is equal to one upon twenty six, ये किसके बराबर आ गया, पी ई इंटरसेक्शन एफ। इसका मतलब है कि ई और एफ कैसी घटनाएँ हैं, स्वतंत्र घटनाएँ हैं।
थर्ड देखिए, थर्ड में क्या दिया हुआ है, ई निकाला गया पत्ता एक बादशाह या एक बेगम हो और निकाला गया पत्ता एक बेगम या गुलाम हो। तो एफ में है पी बराबर लिया एट सी वन, क्यों, बादशाह और बेगम मतलब कितने होते हैं आठ, चार बेगम चार बादशाह, तो eight C one upon fifty two C one, two upon thirty nine. P F मतलब उसमें भी सेम है ना, निकाला गया पत्ता एक बेगम या एक गुलाम हो तो भाई बेगम भी चार ही होती हैं और गुलाम भी कितने होते हैं चार, तो eight C one upon fifty two C one, तो टू अपान थर्टी। अब पी ई इंटरसेक्शन एफ मतलब बादशाह और बेगम मतलब कितने हो गए आपके फोर सी वन अपान जो है वो कितना हो गया four C one upon fifty two C one, क्योंकि भाई निकाला गया पत्ता बेगम हो, निकाला गया पत्ता बादशाह हो, एक ही पत्ता निकालना है ना अपने को, तो आप कुछ भी निकालोगे तो क्या मिलेगा अपने को, यहाँ पर four C one upon fifty two C one बराबर फोर अपान फिफ्टी टू बराबर one upon thirteen, P into P F निकाला two upon thirteen into two upon thirteen, four upon one sixty nine. क्या ये पी इंटरसेक्शन एफ के बराबर है? नहीं है, इसलिए ई तथा एफ स्वतंत्र घटनाएं नहीं है। प्रश्न नंबर सेवनटीन, एस बराबर कितना दिया हुआ देखिए, यदि पासों पर का एक जोड़ा उछाला जाए तो भाई जोड़े उछाल दिए तो one two three four five six into one two three four five six cross में बराबर कितना हुआ थर्टी सिक्स। ए बराबर उसने दिया हुआ है प्रत्येक पासे पर सम अभाज्य संख्या, सम अभाज्य संख्या कौन कौन सी हो गई दोनों पासों पर, तो सम अभाज्य संख्या तो दो ही है क्योंकि चार तो विभाज्य हो जाती है और छह भी विभाज्य हो जाती है, इसलिए क्या हुआ दो दो, क्या हुआ पी ए बराबर, लेकिन ये घटना कितने बार हुई, एक ही बार हुई, पी ए बराबर R by N one upon thirty six. अब प्रश्न नंबर अठारह देखिए, P A dash intersection B dash हमको ज्ञात करना है, ठीक है। उसने बोला यदि दो घटनाएं ए और बी को परस्पर स्वतंत्र कहते हैं, भाई कोई बात नहीं स्वतंत्र कहते हैं, कब जब ऐसा हो तो क्या हो, ए और बी परस्पर बिल्कुल नहीं हो सकता, पी ए बराबर पी बी वो भी कभी नहीं हो सकता, पी ए प्लस पी बी बराबर वन नहीं हो सकता। इसका मतलब मैंने बी में ऑप्शन लिया तो P A dash intersection B dash बराबर क्या होगा, one minus P A into one minus P B, क्यों भाई, और वन माइनस पी ए डैश क्या होता है, वन माइनस पी ए, और पी बी डैश क्या होता है, वन माइनस पी बी। इसका मतलब ए डैश और बी डैश कैसी हैं, स्वतंत्र घटनाएं हैं। जब ए डैश और बी डैश स्वतंत्र घटनाएं हैं तो ए और बी भी कैसी घटनाएं होंगी, स्वतंत्र घटना ही होंगी। अब आइए क्वेश्चन नंबर हम देखते हैं यहाँ पर थर्टीन। अब हम थर्टीन पॉइंट फाइव की तरफ बढ़ते हैं और थर्टीन पॉइंट फाइव में क्वेश्चन नंबर हम सेकंड की तरफ नज़र करते हैं। आपको मालूम है कि थर्टीन पॉइंट फोर और थर्टीन पॉइंट थ्री दोनों ही अपने उसमें से निकल चुके हैं, लेकिन आप टेंशन मत लीजिए, जब स्कूल ओपन होते हैं तब उस चीज़ का रिवीजन हम कराएंगे, तो साथ-साथ में दोनों एक्सरसाइज भी साथ में करा देंगे।
थर्टीन पॉइंट थ्री भी करा देंगे, थर्टीन पॉइंट फोर भी करा देंगे, क्योंकि नॉर्म्स उस समय क्या होते हैं वो, वो जब भी जो क्लियर होगा उसके हिसाब से। लेकिन अभी जो गवर्नमेंट ने जितना कोर्स कम किया उसमें थर्टीन पॉइंट थ्री और थर्टीन पॉइंट फोर को इसमें हटा दिया गया है। लेकिन फिर भी जो स्कूल खुलने के बाद में आपको तुरंत दोनों के दोनों चैप्टर क्लियर करा दूंगा, सेम टू सेम है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, थर्टीन पॉइंट फाइव किताब ओपन कर ली ना आप लोगों ने, तो अब देखिए क्वेश्चन नंबर, पासों को, पासों के एक जोड़े को चार बार उछाला जाता है। ये, ये, ये बर्नौली प्रयत्न का आ गया, ये बर्नौली प्रयत्न वाली जो थी ना घटनाएं, ये उस, उन, उनसे संबंधित ये चैप्टर है थर्टीन पॉइंट फाइव। देखिए, और मैंने उसकी परिभाषा भी बताई थी कि पी एक्स बराबर एन सी एक्स, पी की पावर एक्स, क्यू की पावर एन माइनस एक्स। तो प्रश्न नंबर दो में चार बार उछाला मतलब एन बराबर चार आ गया। फिर इसने बोला है यदि पासे पर प्राप्त अंकों का द्विक होना, पासों पर कैसी संख्याएं होनी, समान मतलब एक जैसी मिलना चाहिए, तो one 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 two one one two two three three four four five five और सिक्स, क्योंकि पासे पर तो छह अंक होते हैं। इसका मतलब पी बराबर कितना हुआ, ये टोटल घटनाएं कितनी मिली सिक्स, और वैसे कितनी होती हैं थर्टी सिक्स, तो मतलब सिक्स अपान थर्टी सिक्स बराबर वन बाई सिक्स। इसी को हम, जो घटना हमको दी गई हो, हम इसी को सफलता मानते हैं। तो P बराबर कितना हो गया वन अपान सिक्स, तो Q बराबर भी कितना हो गया, आपको मैंने बताया था Q बराबर क्या होता है वन माइनस P, formula में बताया था ना मैंने, तो one minus one upon six बराबर फाइव बाई सिक्स, मैंने फार्मूला निकाला पी एक्स बराबर एन सी एक्स, पी की पावर एक्स, क्यू की power n minus x, x बराबर जीरो वन टू से लेके एन तक, मैंने पी टू निकाला, सबके मान लिख दिए, एन की जगह पर फोर, एक्स की जगह पर टू, पी की जगह पर वन अपान सिक्स, क्यू की जगह पर फाइव बाई सिक्स और सॉल्व कर दिया। सिक्स देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स पढ़िए पहले। एक थैले में दस गेंदें हैं जिनमें से प्रत्येक पर जीरो से नौ तक में से एक अंक लिखा हुआ है। यदि थैले में चार गेंदें उत्तरोत्तर पुनः वापस रखते हुए निकाली जाती हैं, मतलब एन बराबर चार आ गए, क्लियर होगी, तो इसकी क्या प्रायिकता है कि उनमें से किसी भी गेंद पर अंक जीरो ना लिखा हो। क्या बोला, पसंद किए गए गेंद पर क्या प्रायिकता किसी एक गेंद क्या लिखा हो, जीरो ना लिखा हो। मतलब हमने, हमने क्या बोला कि सबसे पहले तो हमने ये लिखा कि भाई किसी भी उसमें जीरो कहाँ है, तो P बराबर कितना हो गया आपका, पसंद किए हुए गेंद पर जीरो अंकित हो, तो P बराबर वन बाई टेन, Q बराबर कितना हुआ one minus one upon ten बराबर नाइन बाई टेन हो गया। पी एक्स बराबर क्या हुआ एन सी एक्स, पी की पावर एक्स, क्यू की power n minus x, x बराबर जीरो वन टू से लेके एन। अब मुझे क्या निकालना है, अंक जीरो ना लिखा हो, जीरो ना लिखा हो मतलब पी जीरो, बराबर four C zero one upon ten की पावर ज़ीरो बराबर है, और फिर इसके बाद वन अपान टेन की पावर ज़ीरो और नाइन नाइन अपान टेन की पावर फोर माइनस ज़ीरो कितना हो गया आपका, सॉल्व कर दीजिए नाइन अपान टेन की पावर फोर। क्वेश्चन नंबर एट पढ़ लीजिए पहले। मान लीजिए कि x एक बंटन है और उसमें p बराबर सिक्स दिया, p n बराबर सिक्स दिया है, p of b of n p, b of n p मतलब बंटन में एन पी होता है, n बराबर सिक्स और कितना हो गया p बराबर वन बाई टू। दर्शाइए कि x बराबर तीन अधिकतम प्रायिकता वाला परिणाम है। कोई बात नहीं, n बराबर सिक्स, p बराबर वन बाई टू, q बराबर one minus one by two, one upon two, P x बराबर एन सी एक्स, पी की पावर एस, क्यू की power n minus x, x बराबर जीरो वन टू थ्री से लेके एन, क्या हुआ six C x, one upon two की पावर एक्स, वन अपान टू की power six minus x, solve किया तो क्या मिला six C x, one upon two की पावर सिक्स। अब स्पष्ट है कि भाई six C one, six C two, six C three में से क्या कौन महत्तम होगा, सिक्स सी थ्री महत्तम है, इसलिए पी थ्री कैसा। अरे भाई हमारे पास वन अपान टू की पावर सिक्स है, तो आप चाहे पी वन निकालो, चाहे पी टू निकालो, चाहे पी थ्री निकालो, चाहे पी फोर, चाहे पी कुछ भी निकालो, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, लेकिन एक्स के ऊपर फर्क पड़ेगा। जब आप एक्स वन लोगे तो एक बार पी वन निकालोगे तो six C one, P two निकालोगे six C two, P three निकालोगे सिक्स सी थ्री। जब पी फोर निकालने जाओगे तो फिर सिक्स पी फोर आएगा, वो किसके बराबर हो जाएगा सिक्स सी टू के। समझे नहीं समझा? इसलिए इसलिए इनमें से कौन महत्तम है भाई, सिक्स सी वन की वैल्यू कितनी होती है सिक्स, सिक्स टू की वैल्यू कितनी होती है दस ना, six into five two into one बराबर नहीं बराबर फिफ्टीन हुआ। फिर इसके बाद सिक्स सी थ्री की कीमत कितनी होती है, कितना मिला, इसलिए इनसे सबसे बड़ी कीमत कितनी हो गई सिक्स सी थ्री, क्या मिला, इसलिए सिक्स सी थ्री, इसलिए पी थ्री कैसा है महत्तम है। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, एक पासे को सात बार तो एन बराबर सात बार उछालने पर तो एन बराबर सात हो गया, तथ्यतः दो बार पांच आने की प्रायिकता, दो बार पांच आए मतलब पासे पर, इसका मतलब पासे पर पांच मिले ना, तो एन पी बराबर कितना, और पासे पर पांच, एक पासे उछालोगे तो पांच एक ही बार मिलेगा ना, तो पी बराबर वन बाई सिक्स, क्यू बराबर one minus one by six बराबर five by six, P x बराबर एन सी एक्स, पी की पावर एस, क्यू की power n minus x, x बराबर जीरो वन टू थ्री से लेके कितना हो गया आपका एन। यहां पर हमने जो लिया वो कितना हुआ, कितना हो गया आपका, यहाँ पर जो यहाँ पर लिया कितना मिला, पी थ्री कैसा हुआ, यहाँ पर एन इज इक्वल टू कितना ले लिया, P two is equal to seven C two one by six की पावर टू, फाइव पॉइंट सिक्स की पावर सेवन बाई इक्कीस, twenty one upon thirty six, five point six की पावर फाइव, तो इसका आंसर कितना आ गया आपका twelve, seven upon twelve, five upon six की पावर कितना हो गया आपका फाइव।